दोस्तों जीओ फोन तो काफी तेजी से बढ़ आए इंडिया में काफी लोग उसको पसंद कर रहा है लेकिन दोस्तों अगर मैं आपसे यह कहूं कि अगर आप जीओ फोन पर्चेस करने जा रहा है तो रुख जाएए थोड़ी दिन इतजार करिए क्योंकि जीओ फोन से काफी अच्छा option हमारे सामने आ गया है और दोस्तों यह जो option आया है यह जो फोन आया मार्केट में यह जीओ की तरफ से नहीं है ना ही Samsung ना ही Apple की तरफ से है यह है दोस्तों Xiaomi की तरफ से MI की तरफ से यह फोन आएगा तो जाड़ीव सी बात है कम कीमत में आपको बहुत कुछ मिलन और हमारी लेटेस्ट वीडियो उसके फॉरल लुफ्त उठाईए है थेलो दोस्तों मेरा नाम है प्रवीन शुक्ला करता हूं आप सभी का स्वावत इस नहीं वीडियो में दोस्तों आगे बने इस पहले picture question का यह रहा poster आप बताईए कि यह जो poster है यह कौन सी movie का है मुझे आपने movie देखी होगी comment करके अपने answer दीजिए मुझे देखना है कितने लोगों को जवाब पता है दोस्तों वापस से अपनी खबर पर आता है तो मैं आपको बताऊं कि MI का चाईना में फोन लॉंच हो रहा है जिसका नाए मैं MI Kin 1 और MI Kin 1S दोस्तों मैं Gio phone को जिससे compare करूं वो होगा 1S क्योंकि वो थोड़ा सा advance है 1 उतना अच्छा नहीं है इसलिए मैं 1S के बारे में ही बात करूंगा और उसकी कीमत में ज्यादा फर्क नहीं है दोस्तों सबसे पहले तो आपको कीमत के बारे बता देता हूँ क्योंकि कीमत का काफी जिक्या सा रहता है मैं लाज तक आप लोग को इंतिजार नहीं करवाऊंगा 2,000 रूपय में ये चाइना में लाँच हो राहा है रूपय में लेकिन करीब करीब lijंध क्ली में लोग करीड़ करें दोदूर्ग इंडि नहीं क्रीणने क्लिचाई बैटेगा 512 MB की आपको internal storage दी जा रही है इसकी एक और विशिषता है कि इसमें आपको IR blaster मिल रहा है IR blaster से आप control कर सकते हैं TV, AC बगरा और दोस्तों सबसे खास बात इसमें आपको मिलता है AI functionality AI functionality मतलब कि दोस्तों machine learning program होगा इसमें अपने आप phone सीखेगा कि कैसे आपका user experience है उसको और अच्छा बनाया जाए इसके अलावा दोस्तों इसमें USB-C port रहेगा तो connectivity काफी अच्छी है Bluetooth भी रहेगा दोस्तों Wi-Fi भी रहेगा hotspot की मुझे पूरी उमीद है कई लोगों ने का है तो इसमें आप hotspot भी देख सकते हैं दोस्तों मैं आपको यह पी बता दो कि इसके अंदर आपको GPS की सुधा भी मिलती है दोस्तों जिए फोन से सो compare कि आ जाए तो यहां पर एक ही डॉबएक है MI के फोन में कि इसमें camera नहीं दिया जाता है ना आगे camera ना पीछे camera है जत्ती जिए फोन में आगे भी camera है पीछे भी camera है और थोड़ी सी storage में भी यह मात काता है MI का phone बाकी दोस्तों बाकी सारे features में यह जीए फो मोटा है तो इसमें उतना मज़ा नहीं आपकी carry करने में लेकिन दोस्तों जियो phone की कुछ features से सहते हैं पर पर सबसे बड़ा जियो phone का जो drawback है कि उसमें केवल जियो की SIM लगी और केवल 4G SIM लगी दोस्तों की काफी बढ़ा drawback है या पिर कह लीजिए एक limitation है पर दोस्तों MI की phone तो लूँगा ही लूँगो और जब भी इसके बारे मुझे कोई नहीं अप्रिट मिलेगी मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा तो आप समय चानल को subscribe करना ने भूलिएगा वीडियो पसंद आए हो, phone पसंद आए हो, phone की बारे में और जानना हो तो वीडियो को like करके बताईए, share कीजिए इस वीडियो को जादा जादा चलता हम दोस्तों के लिए इतना ही, bye-bye